नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Conceptual Study Point पर। तो आज हम इस वीडियो के अंदर लेकर आए हैं आपके लिए Thurstone Theory. Thurstone Theory के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, देखिए हमने स्पीयरमैन की टू फैक्टर थ्योरी पढ़ी, फिर हमने पास थ्योरी पढ़ी, तो अब हम जो पढ़ रहे Thurstone Theory. After the two factor theory, जिसको जी फैक्टर, जिसने जो जनरल फैक्टर दिया था, जनरल फैक्टर, और एक स्पेसिफिक फैक्टर दिया था, स्पेसिफिक। तो उसके बाद है ना, किसी ने क्वेश्चन नहीं किया कि भी ऐसा भी हो सकता है कि भी person superior on one intelligence test are generally superior on other, कि भी एक के साथ है जो दूसरे अलग में भी वो है जो तेज हो, इंटेलिजेंट हो, ऐसा भी हो सकता है। तो ये क्वेश्चन राइज किया था डॉक्टर एल एल थर्स्टोन ने, has argued that G can be broken up into a cluster of related abilities. जैसे कि मैं आपको क्या बोल रहा था कि भी जो एस है ना, स्पेसिफिक फैक्टर है, वो फर्दर डिवाइड किया गया है, उसके और भी पार्ट्स हैं, ठीक है। तो यही वहाँ पर एक क्वेश्चन अराइज हुआ कि भी क्या एक व्यक्ति एक से ज़्यादा स्किल भी एक्वायर कर सकता है। तो doctor L L Thomas Thurstone ने ये आर्ग्यू किया कि भी G can broken up in a cluster of related abilities के अंदर उसको तोड़ा जा सकता है, जिसको हम पी एम ए बोलते हैं, ना कि prime minister. This is the primary mental ability, primary mental ability, ठीक है। अभी primary mental ability के अकॉर्डिंग हमारे पास ना सात टर्म है, जैसे numerical level, numerical, verbal, spatial. अभी न्यूमेरिकल में कौन सी होगी, जो कि अर्थमेटिक होगी, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यूज। वर्बल में जो हम स्पीक करते हैं, स्पेशियल में जो कि हमारी visualisation, spatial visualisation, memory, memory की रिकॉर्डिंग, मेमोरी को रिट्रीव करना, हमारी इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना, फिर उसको रिट्रीव करना। वर्बल, सॉरी वर्बल दो बार आ गया शायद, यहाँ पर कुछ मिस्टेक हुई है। तो Reasoning और Perceptual Ability, तो हम आगे इसको करेक्ट करेंगे, घबराने की कोई बात नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। इन his research के अंदर देखिए आपको कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक्स, मतलब इंटरेस्टिंग फैक्ट बताएंगे। उन्होंने अपनी जो रिसर्च थी उसके अंदर 57 साइकोलॉजिकल मेंटल एबिलिटी टेस्ट को होल्ड किया था। सत्तावन जो साइकोलॉजिकल मेंटल एबिलिटी टेस्ट वहाँ पर रखे गए on the group of the subject and the examine the test score of the subject through the intercorrelation technique and matrix algebra. The based on the gathered data, Thurstone stated that the seven different mental ability factors, जिसको हम PMA कहते हैं, उन्होंने रिजेक्ट किया था एक्सेप्ट जो of the general intelligence of G factor. मतलब 57 साइकोलॉजिकल टेस्ट रखने के बाद उन्होंने जो ये सात टर्म निकाली हैं, ठीक है, उन्होंने इतनी मेहनत की और आप पढ़ नहीं रहे, ऐसा ना करो भाई, ठीक है। आप पढ़िए, आप इन सातों टर्म को पढ़िए और समझिए क्या वो सही था, अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है क्या आप उसको रिजोल्व कर सकते हैं, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले कौन सा आता है, न्यूमेरिकल फैक्टर। न्यूमेरिकल फैक्टर क्या है अभी देखिए। जी फैक्टर क्या था, एक एबिलिटीज़ थी। एस फैक्टर क्या कह रहा था, वो भी एबिलिटीज़ थी। तो न्यूमेरिकल फैक्टर क्या है, वो भी एबिलिटीज़ है। एबिलिटी ऑफ ए इंडिविजुअल, किसी भी व्यक्ति की एबिलिटी सोल्व करने की प्रॉब्लम्स न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल कंप्यूटेशन उसकी तेज हो, आसानी से क्वेश्चन हो सोल्व कर पा रहा हो, ठीक है, याद कर पा रहा हो, मैथमेटिकल टर्म आसानी से निकाल रहा हो, और सबसे बड़ी बात एक्यूरेट हो, गलत ना हो। मतलब गलत तो वो कोई भी बोल दे, कुछ भी बोल दे, ठीक है। तो verbal vector, verbal factor ability to the person to understand, use various words, sentence, languages और अदर वर्बल कंटेंट पीसेस। अभी देखिए न्यूमेरिकल वैल्यू को कैसे चेकआउट किया जा सकता है कि भी कोई न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब उसका न्यूमेरिकल जो फैक्टर है उसका तेज है, हम ये कैसे कह सकते हैं कि वो न्यूमेरिकली स्ट्रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि वो मैथमेटिकल टर्म सोल्व करेगा। आप उसको मैट्रिक्स दे सकते हैं, आपको साइन थीटा कोस थीटा वाले सम दे सकते हैं, ज्योमेट्री वाले सम दे सकते हैं, या फिर कोई भी मैथमेटिकल कंप्यूटेशन होगी जो हमारे डेली लाइफ के अंदर, जो सब्जी वाले के पास, दूध वाले के पास, या, अ, जो हमारा जनरल स्टोर होता है, किसी के पास भी उसका जो न्यूमेरिकल है, जो कंप्यूटेशन तेज हो, वहाँ से पता लगाया जा सकता है। वर्बल फैक्टर, वर्बल फैक्टर सीधी सी बात है, अभी जो व्यक्ति जिसके साथ जैसी बात कर रहा है उसको ऐसा ही अपने अंदर चेंज लेके आ रहा हो, that is a verbal factor. Because आसानी से चेंज नहीं आता। अभी कोई व्यक्ति जो पंजाबी बोल रहा है, कोई उर्दू बोल रहा है, ठीक है, उर्दू के वर्डों का यूज़ किया जा रहा है कई दफ़ा, एक मर्तबा, ठीक है, तो that is the verbal factor. Space, space factor जिसे हम कहते हैं स्पेशल विजुअलाइजेशन, द एबिलिटी किसी भी चीज़ को जो विजुअलाइज करना, कोशिश करना समझने की और उसको मैनिपुलेट करना वेरियस इमेजिनरी ऑब्जेक्ट को अंदर, जैसे वेरियस काइंड ऑफ पजल्स। अभी हमें आपको पता है जैसे बॉक्स होता है तो हमें पहले ही पजल सोल्व करने से पहले ये सोचना पड़ता है कि अगर मैं इसको यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ ले जाऊँ, मतलब जैसे इन बॉक्स के अंदर है कि भी मान लीजिए ये पजल बॉक्स है, अगर मैं कह रहा हूँ कि भी इसको एक कंप्लीट रेक्टेंगल बॉक्स मतलब इसके अंदर इमेजेस हों, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ करके उसको सेट कर देंगे, पजल्स को सेट कर देंगे, ठीक है। That is the special factors. तो Memory, Memory किसे कहेंगे, एबिलिटी। अभी Memory को मैंने दो प्रकार भी कह सकते हैं कि Memory को या मतलब सबसे पहले इन्फॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना और फिर उसको जो रिट्रीव करना। तो memory ability of a person to quick memorise the various concepts and retaining them for a longer period of time. जैसे हम मान लीजिए during the exam, during the exam हम क्या करते हैं कि अभी मान लीजिए हम याद करके जा रहे हैं, हम रात रात पढ़ रहे हैं, दो रात हो गई हमें पढ़ते, तीन रात हो गई पढ़ते, तो हम उस इन्फॉर्मेशन का तब बेनिफिट है ना जब हम एग्ज़ाम के अंदर याद कर पाएंगे, हम लिख पाएंगे, तो that is the Memory.
ठीक है। Verbal Fluency किसे कहेंगे? Word fluency, rapidly speak several isolated word और सेंटेंस, रैपिडली बोलना। अभी मान लीजिए हम किसी व्यक्ति को कहते हैं रैपिडली बोल, तो तब पता चलता है then verbal fluency come into play, तब वो जो verbal fluency come into play. A person with high speed high word fluency में एक्सेल इन द टास्क, वही व्यक्ति जो इस टास्क को कंप्लीट कर पाएगा जो कि वर्ड Verbal Fluency के अंदर है जो स्ट्रॉन्ग होगा। This factor responsible for the communication skill. अभी जिसकी Verbal Fluency होगी स्ट्रॉन्ग तो ऑब्वियस सी बात है उसका कम्युनिकेशन स्किल भी अच्छा ही होगा। इंडक्टिव Reasoning फैक्टर, अभी इंडक्टिव Reasoning फैक्टर बोले तो इंडक्टिव Reasoning फैक्टर के अंदर क्या आता है भाई? इंडक्टिव Reasoning फैक्टर जो वो होती है, अभी सीधी सी बात है यार, Reasoning जो हम कर रहे हैं, हम कौन बच्चा आज के टाइम में गवर्नमेंट जॉब की तैयारी नहीं कर रहा, और कहाँ पर हमारे जीआरएफ के अंदर भी है जो Reasoning आती है। तो ability to deduce a general principle from a specific concept, this ability is measured through the number series test, word series test, classification of words और ए नंबर, उनको क्लासीफाई करना, दैट इज द Reasoning. ठीक है। परसेप्चुअल स्पीड फैक्टर, अभी ये देखिए, perceptual speed factor, ability to rapidly recognize, compare the specific images, number और letters and accurately proof read various type of content. अभी स्पीड फैक्टर किसे कहेंगे? अब मान लीजिए जैसे मेरा इंटरेस्ट गाड़ियों में है तो मैं सामने से चलती गाड़ी को देखते ही बता देता कि ये स्विफ्ट वीडीआई है, ये पोर्शे है, ये फरारी है, ओके, या फिर ये रेंज रोवर है या जी वैगन है या रैंगलर की जीप है या सिंपल थार महिंद्रा की है। ठीक है, that is the example of the perceptual speed factor. That recognise करना और कंपेयर करना स्पेसिफिक इमेजेस को, नंबर्स को, नंबर्स के साथ। ठीक है, अभी लेटर्स को, लेटर मतलब सभी को यार, जिसको भी हम कहते हैं ना कंपेयर द स्पेसिफिक इमेजेस, हम कुछ भी कंपेयर करना और उसको रिकॉग्नाइज करना, हमारे माइंड के अंदर इंफॉर्मेशन भेजना, वो है जो क्या आता है परसेप्चुअल स्पीड फैक्टर। तो ये हमारे पास थी Thurstone Theory. आपके, आपको ये नोट्स है ना Telegram Channel में हमारे, जब आप ज्वाइन करोगे तो आपको वहाँ पर है जो ये नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाएँगे। अगर आप इस वीडियो में कमेंट करेंगे कि भी आपको ये नोट्स चाहिए, आप, आप एज इट इज़ अपने एग्जाम्स के अंदर लिख सकते हैं, क्योंकि टॉपिक्स है ना एज इट इज़ आते हैं कि भी Thurstone Theory को डिस्क्राइब करो, थॉर्नडाइक थ्योरी को डिस्क्राइब करो या टू फैक्टर थ्योरी को डिस्क्राइब करो, तो आपको ये सभी है ना वहाँ पर पीडीएफ जो नोट्स है जो अवेलेबल करा दिए जाएँगे। आप है जो वीडियो को लाइक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो, ठीक है। अगर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं, अगर उनके लिए इन्फॉर्मेटिव है तो। सब्सक्राइब करिए जब आपको वीडियो कंटेंट अच्छा लगे और फर्दर Update चाहिए, हमारी नई वीडियो कोई चाहिए, ठीक है, तो हमें आप अपनी क्वेरी कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching this video, have a nice day.